من اللغتين في أكثر الكتب.
Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले degen on base project के बारे में। और ये वीडियो सुनने के बाद आप लोगों को बिल्कुल 100% कंफर्म होने वाला है why I am so bullish on degen. Degen एक ऐसा प्रोजेक्ट है दोस्तों, मे बी ये आने वाले फ्यूचर में, आने वाले बुल रन का जब हम लोग एक मैक्सिमम लेवल पर सेंटीमेंट देखेंगे, उस टाइम पर degen may be in top 10 और may be in top 20। Yes my friends, इस वीडियो में degen के बारे में जो डिटेल मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं, ये वीडियो सुनने के बाद you will feel the same. क्योंकि अभी तक crypto मार्केट में, या आप Twitter की बात करो या कॉइन गेको की बात करो, कॉइन मार्केट कैप की बात करो, जब भी हम लोग base chain के मीम कॉइन सर्च करते हैं तो हमें वहां पर degen as a meme coin दिखाई देता है। बट degen अपने आप में एक मीम कॉइन नहीं है, एक प्रॉपर ऐसा ब्लॉकचेन इनोवेशन है, एक ऐसा forcaster इनोवेशन है जिस इनोवेशन में आज की डेट में 100 प्लस प्रोजेक्ट ऑलरेडी डेवलप हो चुके हैं। Yes my friends, degen chain पर रेगुलर प्रोजेक्ट्स को डिप्लॉय किया जा रहा है और आज की डेट में बहुत सारी डैप और डेक्सेस भी degen चेन पर डेवलप की जा चुकी है। Then why we are always कि हम लोग degen को मीम कॉइन समझते हैं, क्योंकि शुरुआत degen की मीम कॉइन से हुई, उसके बाद रैप का सिस्टम लेके आया गया और degen.tips जो ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पर कम्युनिटी ने degen की सप्लाई का more than 70% of the supply just air drop की है। तो आप समझिए कि बैकएंड में कितनी स्ट्रांग कम्युनिटी है जो एक टोकन की सप्लाई का 70% से ज्यादा नंबर ऑफ कम्युनिटी में डिस्ट्रीब्यूट कर रही है। ये कोई हाइप नहीं है दोस्तों, ये अपने आप में एक ऐसा इनोवेशन है जो रियलिटी में ब्लॉकचेन और crypto स्पेस को चाहिए for the sustainable growth in the upcoming future, specially if I am talking about web three side. अब हम लोग सबसे पहले इस वीडियो में degen के बारे में पूरा एक्सप्लोर करते हैं और उसके बाद tron meme coin में जो टॉप स्टेम कैटेगरी है और जहां पर हम लोग sundog सुन रहे हैं, बुल सुन रहे हैं, tbull सुन रहे हैं और एक प्रोजेक्ट की बहुत बड़ी हाइप सुनते हैं suncat, इनमें कितना बड़ा ब्रेकआउट मूवमेंट आ सकता है justin sun और जो सन पंप का ऑफिशियल Twitter हैंडल है, ये जो लगातार एफर्ट्स कर रहे हैं, चाहे वो पर्सनल किसी लेवल पर ट्वीट्स कर रहे हैं या नंबर ऑफ कॉन्फ्रेंसेज अटेंड की जा रही है जस्ट टू मेंटेन और reserve the liquidity for Tron meme coin. और tron आप लोगों ने देखा है जब से 20 सेंट पर आया है, एक बार फिर से tron के meme coin second biggest movement growth के लिए रेडी हो चुके हैं।
तो ऐसे टाइम में हमें जो नजरें जमा कर रखनी है वो tron के इन टॉप मीम कॉइन पर तो डेफिनेटली रखनी है। अब tron के मीम कॉइन में जो मैं नाम ऑलरेडी ले चुका हूं, ये वो टॉप मोस्ट लिस्ट है। इसके अलावा अगर आप लोग अंडर वन मिलियन में जाते हो तो कई बार मैंने आप लोगों को रॉक एक प्रोजेक्ट है उसके बारे में भी काफी बार अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल पर और वीडियो में भी शेयर किया है। और 10 या 11 मिलियन पर आईवी फन, तो ये वो चार पांच नाम है। इवन फोफर is there, सन पंप बहुत बार फोफर से रिलेटेड पर्सनल ट्वीट भी कर रहा है। तो ओवरऑल ये जो पांच छह मीम कॉइन बनते हैं tron मीम कॉइन में, इसमें भी कौन सी टॉप मोस्ट चॉइस बन सकती है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। बट कंप्लीटली ये वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूं degen के ऊपर, क्योंकि degen को लेकर बहुत बड़ी कम्युनिटी है, बहुत बड़ी पॉजिटिव सेंटिमेंट्स हैं और लोगों ने मुझे फाइनली कमेंट करके बोला है कि we need to learn about the forcaster system जो degen की तरफ से बनाया गया है। और ये एक इनोवेशन ब्लॉकचेन और crypto स्पेस को काफी आगे तक, अगर हम वेब थ्री के स्ट्रॉन्ग फ्यूचर की बात करते हैं, उसको मेंटेन करने के लिए ये प्रोजेक्ट इस ब्लॉकचेन और crypto स्पेस में काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस लेकर आने वाला है। फिर चाहे आप लोग यूटिलिटीज और यूज केस की टर्म में बोलो या फिर आप प्राइस में रिटर्न की टर्म में बोलो, और नो डाउट टॉप 10 और 20 जो मैं आपको बोल रहा हूं ये आपको आने वाले कुछ ही टाइम के अंदर दिखने वाला है। This is 100% sure. So let's explore first degen and then we are talking about Tron meme coins. देखिए दोस्तों, सबसे पहले कॉइन गेको पर 220 का जो आज की डेट में रैंक है वो है degen का। अब degen का रैंक आप लोग देख सकते हो, मार्केट कैप इस टाइम पर 382 मिलियन की है। ओके, अभी degen ने रिसेंटली अगर मैं बात करूं तो 420 मिलियन के आसपास की मार्केट कैप को ब्रेकआउट भी किया है, बट उसके बाद अभी degen की मार्केट कैप डाउन है। लेकिन ये मुझे एक ऐसा स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट दिखता है जिसके लिए 10 बिलियन, 15 बिलियन, 20 बिलियन का भी टारगेट कोई मेरे हिसाब से बहुत बड़ा टारगेट नहीं मैं मानता। That's why I am so bullish on degen. अब यहां पर सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं तो base chain का इनोवेशन है, base chain पर बनाया गया। अब इसके ऑफिशियल वेबसाइट में आते हैं तो degen.tips, देखिए ये है ऑफिशियल वेबसाइट। अब यहां पर आप देखिए मीम विद आ ड्रीम। अब इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के आज की डेट में seven lakh ninety three thousand already holder हो चुके हैं। अब यहां पर ट्रांजैक्शंस की बात आती है, 12 मिलियन से ज्यादा इनकी ट्रांजैक्शन हो चुकी है। और रिसेंटली अगर आप लोगों ने मेरी degen से रिलेटेड वीडियो सुनी हो तो मैंने उसके अंदर जो layer 3 माइग्रेशन की बात की थी, जिसमें कम्युनिटी में एक ये वाइब्स चल पड़ी कि मे बी degen का स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट चेंज होने वाला है। तो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कोई चेंज नहीं हुआ है, सेम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है। आप लोगों ने अगर किसी भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज में, Bybit में या किसी भी और एक्सचेंज में बाय करके रखा होगा तो आपको सेम उसी वैल्यूएशन पर degen दिख रहा होगा, आप लोगों ने कुछ भी माइग्रेट नहीं किया होगा। आपने वॉलेट्स में भी अगर बाय करके रखा तो आपको वॉलेट में भी वो असेट्स बिल्कुल सेफ दिखाई दे रही है। तो जो degen ने layer 3 माइग्रेशन किया है वो इस टाइम पर ब्लॉकचेन स्पेस के लिए बहुत नेसेसरी था। उसका सबसे बड़ा प्रूफ, जब आप लोग degen के कैटेगरीज को देखते हैं तो यहाँ पर L3 जो layer 3 कैटेगरी है, जो मैं आपको इस वीडियो में आगे दिखाने जा रहा हूं, वो एक टॉप मोस्ट कैटेगरी बनने जा रही है इस ब्लॉकचेन वर्ल्ड में। तो layer 3 की जो शुरुआत हुई है वो degen से हुई है और degen को जो फाइनली ट्रांजैक्शंस को डन करने में या एग्जीक्यूशन को फास्ट करने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो उसके लिए degen ने अपने टेक्निकल साइड पर कुछ L3 के अंदर जो एनहांसमेंट की या माइग्रेशन किया, लेकिन उसके टोकन पर कोई इंपैक्ट नहीं आया। अब देखिए degen ecosystem में या degen चेन पर इस टाइम पर जो फीचर डैप्स हैं, और आप लोगों ने ये प्रोजेक्ट सुने भी होंगे, जैसे आप लोगों ने रेरिबल सुना होगा या degen रेडियो सुना होगा, या देखिए सन फ्यूचर्स, degen पैड, माइक्रो सब, पोस्टर डॉट फन, ये देखिए ये वो डैप्स हैं जो ऑलरेडी degen चेन पर डेवलप हो चुके हैं, जो degen चेन को यूज कर रही हैं। ओके, तो अब आप देखिए हम जिस प्रोजेक्ट को मीम कॉइन समझते हैं वो अपने आप एक मीम कॉइन नहीं है, वो एक प्रॉपर चेन है जिस चेन पर बहुत सारे प्रोजेक्ट जो है वो डेवलप हो चुके हैं। अब उसके बाद हम यहां पर आते हैं, जो degen पैड है वो बेसिकली क्या है, वो एक क्राउड फंडिंग का degen प्रोजेक्ट है। ओके, अब उस क्राउड फंडिंग के अंदर आप यहां पर नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स देख सकते हैं जो क्राउड फंडिंग के हेल्प से बनाए जा रहे हैं, और वहां पर आप देखिए माइक्रोसब, न्योमी, और उसके बाद यहां पर जो इनकी लैब की टीम है उसकी भी पूरी डिटेल यहां पर अवेलेबल है। ओके, अब ये तो हो गया degen का वो टेक्निकल पार्ट कि degen एक ब्लॉकचेन है, इट्स नॉट ओनली अबाउट कि एक मीम कॉइन है base chain पर। अब यहां पर अगर हम लोग degen की शुरुआत, जो degen ने रिसेंट माइग्रेट किया layer 3 में, अब हम लोग L3 में आते हैं तो यहां पर आप L3 देखिए जिसकी शुरुआत degen से हुई, उसके बाद जाई, एक्स ए आई, उसके बाद ऑब्स, ये नाम आप लोगों ने सुने होंगे, बहुत पॉपुलर नेम है इस टाइम पर L3 बेस्ड जो थीम बनी है। और यहीं पर अगर आप बिल्कुल डाउन साइड में जाते हैं तो इस टाइम पर L3 के अंदर बहुत कम प्रोजेक्ट देखने को मिल रहे हैं, बट येस ब्लॉकचेन और crypto स्पेस के लिए जो आने वाला फ्यूचर है, जो वेब थ्री के लिए कंफर्टेबल एंटरप्राइज लेवल का सॉल्यूशन है, उसमें we want L three because of customization. तो उस कस्टमाइजेशन के लिए degen एक बहुत बड़ा अपना forcaster सिस्टम ऑलरेडी रेडी कर चुका है। अब forcaster सिस्टम की बात आती है तो degen को जब आप यहां पर देखेंगे तो इस यहां इस कैटेगरी में या एक टैग में forcaster ecosystem भी दिखता है। और मैं आपको अगर कॉइन गेको के ऊपर forcaster ecosystem दिखाऊं तो अब आप ये देखकर समझेंगे कि why I am always talking about मतलब ब्रेट, मोग एंड degen. जब मैं base chain पे बोलता हूं degen पर मेरा सबसे बड़ा फोकस क्यों होता है। अब देखिए forcaster सिस्टम की जो शुरुआत हुई है वो degen से हुई है। अभी तक का top most project forcaster system में degen ही है, लेकिन उसके बाद base chain का डॉजी माइन या द डॉग एनएफटी, डॉग आप लोगों ने सुना होगा, बहुत पॉपुलर प्रोजेक्ट है, हायर की हम लोगों ने सुना है, टी वाई बी जी, ये अपने आप में base chain का एक टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट माना जाता है। उसके बाद टी एन हंड्रेड एक्स, ये एक मीम कॉइन है, ओके, लेकिन इस मीम कॉइन को कैसे यूटिलिटी बनाकर forcaster सिस्टम में यूज किया जा रहा है, वो जब आप, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे मैं आपको अब ये प्रोजेक्ट दिखाऊं, अब इस प्रोजेक्ट के जब मैं डिटेल सेक्शन को स्टडी करता हूं, जो इनका अबाउट सेक्शन है, उसके अंदर साफ लिखा हुआ है जो forcaster सिस्टम, सिस्टम है उसमें टिपिंग के लिए, टिप के लिए इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का यूज किया जा रहा है और जो base chain पर डिप्लॉय किया गया है। और इसकी अगर मैं कैटेगरी में आता हूं तो ये भी अपने आप में layer 3 भी है, बेस का मीम कॉइन भी है और forcaster सिस्टम में एज अ टिपिंग यूज किया जा रहा है। तो अब आप समझिए कि forcaster सिस्टम जो कॉइन गेको पर एक प्रॉपर कैटेगरी है, वो कैटेगरी आने वाले फ्यूचर में कितनी बड़ी बनने जा रही है।
और उसी कैटेगरी के कुछ प्रोजेक्ट हम लोग base chain पर काफी बार देखते हैं, but I am always talking about Brett, Mog and Degen. लेकिन मैंने कई बार आप लोगों के साथ तोशी प्रोजेक्ट की बात की है, लेकिन इन प्रोजेक्ट की बात मैंने बहुत कम की है, या मे बी आप लोगों को शायद यूट्यूब पे देखने को मिला भी नहीं होगा। बट येस, अब आप देखिए कि इस कैटेगरी में कितने प्रोजेक्ट हैं, चाहे आप बेस कोड की बात करो, डॉजी माइन की बात करो, डॉग एनएफटी की बात करो, ये मोस्टली प्रोजेक्ट base chain पर डेवलप किए गए हैं। इससे आप लोगों को base chain के इनोवेशन को भी समझना है, आने वाले फ्यूचर में base chain का कितना बड़ा इनोवेशन होने जा रहा है। और जिस हिसाब से अब, आ, मतलब यूएसए डोमिनेंट स्पेस में आफ्टर इलेक्शन जो एक पॉजिटिव वाइब्स आई हैं crypto और ब्लॉकचेन स्पेस को लेकर, देन आप देखिए कि coinbase USA dominant space की एक्सचेंज है, उन्हीं का डोमिनेंस, या ब्लॉकचेन की आप बात करो, layer 2 on Ethereum, scalability का सबसे बड़ा सॉल्यूशन base chain है। इथेरियम बहुत कम एज अ गैस फी कटता है और बहुत ईजी होता है base chain को मेटामास्क वॉलेट में ऐड करके नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स को बाय ट्रेड सेल करना। तो अब आप यहां पर देखिए कि कितना बड़ा इंपैक्ट आने वाला है आने वाले फ्यूचर में इस एल थ्री इनोवेशन में और forcaster सिस्टम में। और इन दोनों इनोवेशन की शुरुआत, चाहे आप लोग layer 3 की बात करो, चाहे आप लोग forcaster सिस्टम की बात करो, उसकी शुरुआत degen से हुई है। That's why I am super bullish, because future में ब्लॉकचेन और वेब थ्री स्पेस, या मैं प्रेजेंट की भी बात करूं, जो हमें रियल यूटिलिटीज की रिक्वायरमेंट है, उस रियल यूटिलिटीज में अगर कोई एक टॉप मोस्ट चॉइस बनता है तो वो degen है। That's why I am super bullish on degen always. अब हम लोग बात करते हैं tron meme coin, जिसमें मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बोला है वीडियो को। अब tron meme coin को एक्सप्लोर करने के लिए we have a website sunpump dot meme. तो यहां पर मैं हमेशा आपको बताता हूं, अर्ली में मैंने आपको बताई थी वेबसाइट, लिस्टेड ऑन सनस्वैप पर क्लिक करके आप सिंपली मार्केट कैप ऑप्शन में आ जाओ। इसका टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट इस टाइम पर sundog दिख रहा है, जिसकी मार्केट कैप 203 मिलियन की है। और tron बुल, जिसने सबसे बड़ी हाइप बनाई थी, 300 मिलियन तक ये प्रोजेक्ट पहुंचा था, अभी ये 70 मिलियन पे है। बट मुझे इससे स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट जो है वो tbull दिखता है, 20 मिलियन पे है। Maybe it is one of the next project जो 200-300 मिलियन की मार्केट कैप बनाए, बट उसका सबसे बड़ा इंपैक्ट है। सबसे पहले tron meme coin का जो सबसे टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट है sundog, उसके अंदर मुझे एक बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मतलब दिखना चाहिए। That's why I am bullish on Tron meme coin. जिस हिसाब से justin sun रेगुलर एफर्ट्स कर रहे हैं, या सन पंप जो ऑफिशियल Twitter हैंडल है जो रेगुलर एफर्ट्स कर रहे हैं, उसमें मुझे tron meme coin में एक सेकंड बिगेस्ट वेव ग्रोथ नजर आ रही है। और लिक्विडिटी जैसे जैसे इनमें रिजर्व होगी, ट्रेडिंग वॉल्यूम जैसे जनरेट होगी, पैसे की मूवमेंट होगी जब tron meme coin में एक बार फिर से, तो हम लोग एक काफी बड़े लेवल पर सेकंड वेव ग्रोथ देख पाएंगे। और इसी में स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बेस अगर प्रोजेक्ट की बात करो तो SUNCAT है। आप लोगों ने मेरे भी काफी बार ट्वीट देखे होंगे SUNCAT से रिलेटेड। अदरवाइज यहां पर और अच्छे प्रोजेक्ट हैं, जैसे मैंने आपको फोफर बोला था, ठीक है, या फिर पुश प्रोजेक्ट है, मूडॉग एक प्रोजेक्ट है, मून डॉग अब मार्केट में चल रहा है मूडैंग, बट मून डॉग एक प्रोजेक्ट है जो ऑलरेडी tron meme coin की मतलब साइट पे बनाया गया है। उसके बाद आईवी फंड जो मैं आपको बोलता हूँ, इन्वेस्ट जोन, ये भी अपने आप में देखिए टेन मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है। तो यहाँ पर भी अगर हम लोग टॉप टेन meme coin में से, जैसे मैं आपको sundog, SUNCAT, tbull, ये तो मेरी चॉइस है ही है, otherwise invest zone is also a top most choice. तो ये जो तीन चार चॉइस बनती है, इंक्लूडिंग एक प्रोजेक्ट और है फोफर, वो यहाँ पर मेंशन भी होगा।
एफ्रो भी अच्छा प्रोजेक्ट है, फोफर, येस, ये देखिए जो टॉप के tron मीम कॉइन में आठ से दस प्रोजेक्ट हैं। अब हम यहाँ पर आ जाएं, फोफर की इस टाइम पर मार्केट कैप 2.36 मिलियन डॉलर है। तो यहाँ पर एक मिलियन से लेकर दस मिलियन की अगर चॉइस देखते हैं तो SUNCAT, उसके बाद आपका पुस, उसके बाद मूनडॉग, C Z C, invest zone और ट्वेंटी मिलियन में जो मुझे एक राइजअप प्रोजेक्ट लग रहा है maybe ten X twenty X तक का, वो tron बुल है। और मल्टी बिलियन में जो जाता हुआ प्रोजेक्ट दिख रहा है tron मीम कॉइन है वो sundog है, दो सौ मिलियन पे है। I am expecting कि एटलीस्ट दो या तीन बिलियन डॉलर की मार्केट कैप तो sundog बनाएगा और शायद इसी के मूवमेंट से मुझे बाकी tron मीम कॉइन के अंदर एक काफी अच्छा सेकेंड वेव में मूवमेंट दिखाई दे रहा है। तो मेरे हिसाब से ivfun, SUNCAT, tbull and sundog, even you can choose up to choose Tron bull also, but मेरी जो तीन चार चॉइस बनती है tron मीम कॉइन में वो ये है। और इन पर्टिकुलर चॉइसेस को लेकर आप लोगों ने काफ़ी बार मेरा Twitter हैंडल पर ट्वीट्स देखे भी होंगे। और इसके अलावा जहां से एक रियल शुरुआत हुई थी tron मीम कॉइन में, जिसने इस पूरे मतलब पोर्टफोलियो को बनाया होगा, या जहां से tron मीम कॉइन की एक रियल स्टार्ट हुई, वो था कोकोनट चिकन। अगर आप लोगों ने सुना हो तो ट्रिपल सी एक प्रोजेक्ट है कोकोनट चिकन। ये देखिए ऑफिशियल जो सप्लाई है इसकी वेरीफाइड है, ओके, 1.44 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है। तो अगर सन पंप वाले मीम कॉइन जब यहाँ पर मतलब एक सेकंड वेव ग्रोथ के लिए रेडी होंगे तो मेरे हिसाब से सीसीसी भी काफ़ी अच्छी चॉइस बन सकता है। tron चेन का प्रोजेक्ट है। इसकी मार्केट सेक्शन में चलें तो ये ऑलरेडी अब डेक्स पर भी अवेलेबल हो चुका है, सन स्वैप पर भी अवेलेबल है। तो आप लोग मतलब जो tron लिंक प्रो वॉलेट है उसको यूज़ करके सन स्वैप पर भी कर सकते हैं। और आप सेंट्रलाइज ऑप्शन में जाओ तो अभी यहाँ पर जो कंफर्म मार्क नहीं है, बट ये मेरे हिसाब से बहुत ही जल्दी एम ई पर आने वाला है। पर एम ई पर इसकी वॉल्यूम कुछ खास जनरेट नहीं हो रही, तो मेरे हिसाब से डेक्स ही एक सबसे अच्छा ऑप्शन है। You can choose Sun swap और आप इजीली tron लिंक वॉलेट में वाया सन स्वैप इस कोकोनट चिकन प्रोजेक्ट को भी लेकर रख सकते हैं। बहुत बड़ा मेरे हिसाब से एक लो कैप जेम है इस टाइम पर tron, tron मतलब मीम कॉइन में, और काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट निकल सकता है। और जैसे हम हमेशा बीटीटी की बात करते हैं या विंकलिंक की बात करते हैं तो ये भी काफ़ी अच्छी चॉइस बनती है। बट ओवरऑल इन सबके मतलब जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है इनमें वो है कि हमें सबसे पहले tron को देखना है। तो tron अभी 20 सेंट पर है। जैसे सोल के इंप्रूवमेंट से पूरा का पूरा सोलाना ecosystem बढ़ रहा है, वैसे जब tron हमें 25, 30, 40 सेंट तक दिखाई जाता मतलब दिखाई देगा, तो हमें ये विंकलिंक जैसा प्रोजेक्ट या ट्रिपल सी जैसा प्रोजेक्ट या sundog या SUNCAT, आईवी फन, तब हम लोगों को tron बेस्ड जो ecosystem है, tron बेस्ड जो मीम कॉइन है या विंकलिंक या बीटीटी जैसे प्रोजेक्ट है, वो काफी बड़े लेवल पर ग्रो होते दिखाई देंगे। अब देखिए विंकलिंक ऑलरेडी 81 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है और अपने ऑल टाइम हाई से बहुत लो पर चल रहा है। ये प्रोजेक्ट मैंने आपको काफी टाइम पहले बताया भी था, ठीक है। अब इसका ऑल टाइम हाई अगर यहां से जाता है 97% ऑलरेडी डाउन है, ओके, टू जीरो में है, मतलब 2021 में गया था और अब ये चार जीरो पर चल रहा है। अब 97 तो परसेंटेज में लिखा हुआ, अगर वैसे आप देखा जाए दो जीरो किल करने का मतलब यहां से लगभग 70 के आसपास, मतलब 70 दस, सत्तर, पिचहत्तर गुना के आसपास का रिटर्न यहाँ पे दिख रहा है। ओके, और 85 मिलियन डॉलर के ऑलरेडी मार्केट कैप है। चलो इतना बड़ा भी नहीं, तो अगर हम यहाँ से इजीली ट्वेंटी एक्स भी एक्सेप्ट करें, ठीक है, दो जीरो भी अगर ये किल करता है और तीन या चार तक की सीरीज बनाता है तो बहुत आराम से इसके अंदर हमें एक अच्छा मतलब रिटर्न मिल सकता है। और अल्टीमेटली अगर हम लोग विंक लिंक की मार्केट कैप में चलते हैं तो अगर हम इंडियन एक्सचेंज में भी जाएं तो सन crypto पर भी अवेलेबल है और वर्ल्ड की सभी mostly exchange O K X, Binance, Bitget, KuCoin, Huobi Global, Gate dot I O, M E X C, सभी एक्सचेंज पर आप लोगों को ये देखने को मिल जाता है। सो मेरे हिसाब से अगर आप tron meme coin में जा रहे हैं या tron ecosystem में जाते हैं, विंक लिंक, B T T, triple C जैसे मैंने आपको बोला, और इसके अलावा जो सन पंप जैसे प्रोजेक्ट हैं वो आपकी चॉइस बनती है। मैं आपको ज़्यादा प्रोजेक्ट बत, आपको लग रहा होगा ज़्यादा प्रोजेक्ट बता रहा हूँ, बट जो चॉइस ओवरऑल अगर tron meme coin में जब सस्टेनेबल रैली आती है, एक बुल रैली आती है, तो tron में कौन से प्रोजेक्ट का बहुत बड़ा चांस बनता है ग्रो होने का, वो लिस्ट मैंने आपको इस प्रोजेक्ट में दी है। एंड येस, जो जहां से मैंने forcaster सिस्टम और एल थ्री की बात की है, दोबारा बोल रहा हूं वीडियो कंप्लीट करने से पहले, I am super bullish on degen. Don't miss this innovation, don't miss this hyper realistic project in the crypto market. So ultimately base chain का सबसे सुपर पोटेंशियल जो है वो degen में है। No doubt Mog and Brett, they are my top choices. Brett is the first, Mog के बैकएंड में भी स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है, बट degen बहुत डिफरेंट प्रोजेक्ट है दोस्तों, जो अपनी स्ट्रॉन्ग यूटिलिटी और इनोवेशन से मार्केट के अंदर बहुत बड़ा रिटर्न देने के लिए रेडी है। But yes, patience plus conviction, और आप तो बोलूंगा पहला confidence. But yes, please keep it in mind, you are in the highly volatile market, so please do your own research before buying, before starting, before investing in crypto market. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.